तो ताइटील और थाबनेल देखे आप लोग समझी चुकेंगे ये कॉंसर्ट टाइप के ये वीडियो होने वाला है तो यूपी एससी का फिर से एक ऑन्नाइन फ्राम रिलीज हुआ है ठीक है तो क्या क्या यहां पर एप्लिकेशन फी है क्वालिफिशन क्या रहेगा अपला जाता टाइम ना लेते चलिए शुरू करते है आज का वीडियो तो यह जो आपको पेश देख रहा है यूपीसी एंडी फर्स्ट ऑन्लाइन फ्राम 2021 ठीक है मतलब 2021 में यह लेटेस्ट वेकेंसी है यूपीसी के तरफ से तो इंपोर्टेंट जेट जो होने वाला है एप्लि के लिए 100 रुफिया एप्लिकेशन फी है एसी एन एस्ट के लिए कोई फी नहीं है तो आप लोग पेमेंट ऑन्लाइन से भी कर सकते हो आप लोग पेमेंट कर सकते हो तो एडमीट कार्ड जो आपको दिया जाएगा यह है मार्च में एक्जाम देट जो इन्होंने बता कर र इंडिया होगा क्योंकि यह आल अवर इंडिया से इंडिया में नाशनल डिफेंस एकाडेमी बिलॉंग करता है तो एज लिमीट जो आप लोग को है यहां पर मांगी जा रहे है यह है केंडेट शेरिंग देट आप बात बीटूइन सेकेंड जूलाइट तू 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 एक पोस्ट बता रहा है ऑनके 418 उंट तो यहां पार पोस्ट नेम जो है यह आर्मी वींग डimcanee क्यों अगयार फोर्सनेंवल वींग अन्डिया मेंट ल मेंट नशनल डिफेंस एकाडिमी तो जो इंडिया करता है तो उसका है जो लेवल होता है यह पे अलेवल 13 से इसका स 208 नभी के तरफ से 42 पोस्ट और यहार फोस्ट 120 और नेवल अब पोस्ट है 43 पेस्केल जो इन्होंने अभी तक बता नहीं एस पर रूल्स मतना पेस्केल 10 लेवल पे शुड़ाता है मतना 56,000 आप प्रॉक्स यहां पर स्टार्टिंग सेलरी है पेस्केल पर मांथ ठीक है अब लोग को यहां पाज इतना भी कॉलिए आपको 12 करना है साइंस से तभी आप लोग अप्लाई कार पाओगे यह यह जो नेवल अकडेम है सभी के तरफ से आपका पास 12 में साइंस था मतलब फिजिक्स मैट था पियो साइंस था तभी आप लोग इस पोस के लिए एप्लाई कार पाओगे इंडिया के एक्जाम में बेट पाओगे ठीक है फिजिकल स्टैंडर्ड जो है कैंडेट शुट भी फिजिकली फीट फिजिकली फीट नेना चाहिए एक ऑँली अन्मेरिट मेल कैंडिया डीलिजिवेर फोर एपलाइं एंडिय जो अनमेरिट कैंडिययल है मेल कैंडियर सिफ उसी एप्लाई कर पाऊगे इंडिया के तरफ से किलिए तो अब लोग का से करना है इंट्रेस्टे याण डिए अब लोग एक रसक्तों ऑन इंडिय का मोड़ अफ़ सेलेक्षिन जो हैए पहले रेटिए एगजम होता है और जिर टेस्ट इसको बोला जाता है तो रिटिन यह जो रिटिन होता है यह ओल्लाबर इंडिया जो टाया इसका मेरट बनता है शेयर भी कर दीजिए तो आज का लिए बस इतना ही थैंक यू फॉर वाचिंग